कृषि कानूनों के विरोध में देश के कई किसान संगठनों ने आज भारत बंद का कॉल दिया था। किसान संगठनों के बुलाए गए इस बंद का समर्थक कई विपक्षी पार्टियाँ भी कर रही थीं। भारत बंद का असर पूरे देश में देखा गया। कई जगह ट्रेनें रोकी गईं, बसें रोकी गईं और चक्का जाम किया गया। सरकार को इस बंद से पहले ही डर लग गया था, जिसकी वजह से केंद्र गवर्नमेंट ने कई नेताओं को हाउस अरेस्ट कर दिया। बड़े बड़े नेताओं को कल ही से उनके घर में नज़र बंद कर दिया गया और कई विपक्षी पार्टियों ने लगातार सरकार पर जमकर निशाने भी साधे हैं। इनमें कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, तेलंगाना राष्ट्र समिति, राष्ट्रीय जनता दल, वामपंथी पार्टी, शिवसेना, बीएसपी, एसपी और कई बड़ी पार्टियाँ किसानों के समर्थन में सड़कों पर उतरी थीं। किसानों ने भारत बंद का कॉल सिर्फ इसलिए दिया था ताकि केंद्र गवर्नमेंट पर दबाव बनाया जाए और सरकार इस काले कानून को, जो कृषि कानून लाए गए हैं, उसको वापस ले। जब तक वापस सरकार नहीं लेती है, दिल्ली के अलग अलग बॉर्डर पर किसान संगठन लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। उनकी मांग यही कि सरकार इस काले कानून को वापस ले। जब तक इस कानून को वापस नहीं लेती है, तब तक हम दिल्ली के बॉर्डर से हटने वाले नहीं हैं। पिछले बारह दिनों से लगातार किसान दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे हैं और उनका कब्जा दिल्ली के बॉर्डर पर हो गया है। लगातार उनकी सरकार से यही मांग है कि सरकार उनकी बातों को सुने और इस कृषि कानून को जल्द से जल्द वापस ले। किसान नेताओं का यह भी कहना है कि अगर सरकार हमारी मांगें नहीं मानती है तो हम दिल्ली को पूरी तरीके से ब्लॉक कर देंगे, दिल्ली के लिए राशन पानी भी बंद कर देंगे, जिसके बाद फिर सरकार को झुकना ही पड़ेगा। आज पूरी जनता सड़कों पर थी और तमाम लोगों ने, देश की तमाम जनता ने इस बंद का समर्थन किया। अब ऐसा लग रहा है कि जनता भी सड़क पर आ गई है और सरकार को झुकना ही पड़ेगा।
देखिए।